Hey guys welcome back to my channel I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो, मैं जा रही हूँ दिल्ली। थोड़ा सा कुछ काम भी था और थोड़ा सा कुछ ब्रेक भी चाहिए था इसलिए हम लोग जा रहे हैं। और स्कूल रेडी हो गई है। बच्चे रेडी हो गए हैं। सुबह के बजे हैं पौने सात। सात बजे निकलेंगे घर से। और हमारी फ़्लाइट दस बजे है। मेरी न्यू जैकेट है लेदर की कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लगेज वगैरह पैक हो गया है। ये रहे हमारे पति देव सो, मैं ना सुबह पाँच बजे उठ गई थी और मैं साढ़े पाँच छः बजे नहा धोकर फ्रेशन अप हो गई थी। एक्चुअली मुझे हेयर वॉश करना था इसलिए अभी मेरा बाल सूख भी गया है। अंदर जैकेट पे दब जाता है। एवरीथिंग सेट है अब हम बस निकलने वाले हैं। मैं मिलती हूँ आप लोग को कुछ देर बाद। बने रहेगा मेरे ब्लॉग पे और इन्जॉय करिएगा दिखाऊँगी।
Ranchi to Delhi by flight. So या बस हम घर से निकल गए हैं और ये कार पे बैठ गए थे। बच्चे लोग भी इंजॉय कर रहे हैं। ये हम रिंग रोड होते हुए एयरपोर्ट की तरफ बढ़ रहे हैं कांके रोड के थ्रू बिकॉज़ मेन सिटी में काफ़ी जाम होता है तो हम इसी रोड से एयरपोर्ट जा रहे थे।
कांके रिंग रोड से करीब आठ से नौ किलोमीटर हमारा एयरपोर्ट पड़ता है। बस हम थोड़ी देर में एयरपोर्ट पहुंच जाएंगे। रिंग रोड काफ़ी ही सुंदर है। बस हम ये एयरपोर्ट पहुंच गए। ये रहा हमारा बिरसा मुंडा एयरपोर्ट जो काफ़ी neat and clean सा है।
Main thing parking area में व्हीकल तीन मिनट ही खड़ी होती है, अदरवाइज़ ज़्यादा रहेगी तो फिर चार्ज ले लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे सिक्योरिटी चेकिंग होगा। यहाँ पे हमें आइडेंटिटी के रूप में आधार कार्ड और टिकट्स की ज़रूरत थी। अंदर हम आ गए हैं और लगेज हमारा जा रहा है चेकिंग के लिए। यहाँ पे भी लगेज चेकिंग होता है और उसको सील कर दिया जाता है। यहाँ पे सील हो गया है। आ, अब बारी आई बोर्डिंग पास की। यहाँ पे हस्बैंड बोर्डिंग पास जनरेट करवा रहे हैं। आ, तो बस यहाँ पे airasia का हमारा फ़्लाइट। तो यहाँ पर हमारा बोर्डिंग पास मिल गया और हमने अपना आई कार्ड सामने ही रखा था क्योंकि बार बार इसकी ज़रूरत पड़ी थी। पापा के पीछे दौड़ रही है, पापा गोदी, पापा बोर्डिंग पास चाहिए भैया, अभी सोने बोर्डिंग पास चाहिए। और यहाँ पे ना बहुत अच्छा अपना एयरपोर्ट बना हुआ था। झारखंड का ट्रेडिशनल आर्ट है ना, वो सब उसकी पिक्चर्स काफ़ी थी यहाँ पे। और यहाँ पे हम जा रहे हैं फोर नंबर गेट पे। हमारा जो फ़्लाइट है फोर नंबर गेट पे आने वाला था। तो बस हम ऊपर पहुँच गए हैं और ये देखिए ऊपर इतनी प्यारी प्यारी फिशेस थी। यहाँ पे किट्टू खा रहा है पनीर टिक्का सैंडविच और हम लोग खा रहे थे पनीर पैटीज़। फोर हंड्रेड रुपीज़ का ये इतना सारा सा नाश्ता किया हमने, बट भाई खाना तो बनता ही है। और यहाँ पे देखिए कितनी सारी फिशेस ऊपर लटकी हुई हैं, बहुत सुंदर लग रहा था। काफ़ी कुछ यहाँ पे ख़रीदने का भी शॉपिंग का था, बाकी बहुत कॉस्टली था। मैं गई थी ये ज्वेलरी शॉप पे, बहुत ज़्यादा कॉस्टली था तो मैं बस जाके आ गई थी।
कि यहाँ पे बहुत सुंदर सुंदर बैग भी मिल रहे थे, उसमें भी झारखंड का जो ट्रेडिशनल आर्ट है उसकी काफ़ी अच्छी अच्छी पेंटिंग्स थी। काफ़ी कुछ अच्छा था सारा कुछ यहाँ पे। हस्बैंड है ना, वहीं पे फ़ोन नंबर गेट पे किट्टू कुहू और हस्बैंड पहले ही चले गए थे। बोर्डिंग के लिए यहाँ पे लाइन लगनी चालू हो गई थी और यहाँ पे मैं फ़ोटो क्लिक करने की कोशिश करी थी, बच्चों के साथ इन लोग क्लिक करवाने को तैयार नहीं थे। और यहाँ का व्यू देखिए कितना अच्छा है। तो मैं थोड़ा सा वीडियो बना ले रही थी, सोची थी यूट्यूब पे डालूँगी, फाइनली डालना ही है तो ये डाल दिया है मैंने। अब बस हम जा रहे हैं बोर्डिंग के लिए अंदर। पर हमारा बोर्डिंग पास को सेंसर के थ्रू चेक किया जा रहा है। चार पास था हमारा, ये चेक कर लिया है वहाँ पे जो थी। बस हम कर लिए एंट्री अंदर। हमारा ये देखिए यहाँ पे airasia का अपना ऐप फ़्लाइट दिखना चालू हो गया है। बस हम यहाँ से अंदर घुसते जाएंगे घुसते जाएंगे और फाइनली अंदर एरोप्लेन में बैठ जाएंगे। इतनी ज़्यादा भीड़ थी ना कि हम खड़े होकर फ़ोटो भी क्लिक नहीं कर सकते थे क्योंकि पीछे से लोग आते ही जा रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं वीडियो ही बना लूँ, फ़ोटो का क्या ही है, यूट्यूब पे डाल दूँगी तो हमेशा के लिए मेरी वीडियो हो जाएगी। देखिए यहाँ पे हम बस एंट्री करने वाले हैं और यहाँ पे किट्टू कुहू दिख रहे हैं और मेरे हस्बैंड भी दिख रहे हैं। अब जस्ट हम लोग अंदर एंट्री कर लिया है। यहाँ पे हमें वेलकम किया गया, हेलो मैम, वेलकम मैम बोला गया। फिर हम अपने सीट पे जा रहे हैं। हमारी चार सीट थी, एक सीट अलग थी तो हमने नहीं लिया था क्योंकि बेटी जो है उस वो भी बड़ी हो गई है, टू ईयर के बाद फुल टिकट लगने लगता है। और ये बस हम बैठ गए अपनी सीट्स पे। बच्चों की फुल ऑन मस्ती मूड ऑन है और हमें तो कहीं भी जाना हो और बैठते ही साथ ट्रेन हो चाहे फ़्लाइट हो या कार हो, बस हमें बैठते साथ भूख लग जाती है। यहाँ पे हम बस अब बच्चों का भी डिमांड चालू हो गया, मम्मा चिप्स, मम्मा ये, मम्मा वो।
निवेदन है कि वे इन द्वारों की संचालन विधि को ध्यान से पढ़ें और समझ लें।
और मैंने सोचा थोड़ा वीडियो शूट कर लूँ, उसके बाद खाया पिया जाए। पर हमें इंस्ट्रक्शन मिल गया था की बेल्ट बांध लें, ऐसा कर लें, वैसा कर लें।
धन्यवाद। Dear guests, may we have your attention please? We will now tube for further inflation.
और यहाँ पे हमारी फ़्लाइट जो है वो लैंड हो चुकी है, चल चुकी है।
The light comes on when in contact with water and hears a whistle to
अब ये धीरे धीरे अपने उस पर आएगी, फिर हवा में फुर उड़ जाएगी।
Ready, steady and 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 go.
बस बड़ा मज़ा आ रहा था।
दिल्ली पहुँचने में हमें लगभग दो घंटे लग गए थे और ये बस अब अब हम ऊपर क्लाउड्स में हैं, अब दिल्ली पहुँच चुके हैं। यहाँ पे कोस हो गई थी, नीचे ये दिल्ली का व्यू दिख रहा था। धीरे जैसे ही थोड़ा सा नज़दीक और गए तो यहाँ पे नेहरू स्टेडियम दिख रहा था। बड़ा सा जो सर्कल है ना वो नेहरू स्टेडियम है, आगे आप लोगों को दिखाई देगा। जो दिल्ली के लोग होंगे वो पहचाने जाएंगे। ये जो सर्कल सा दिख रहा है ना वो नेहरू स्टेडियम है। और ये दिल्ली का व्यू पूरा दिखना चालू हो गया था। ये लैंडिंग के टाइम पे ना पूरा शेडो दिख रहा था एरोप्लेन का, बड़ा सुंदर लग रहा था। ये हम लैंड कर गए हैं, हम दिल्ली पहुंच गए हैं। यहाँ पे बहुत ही तेज़ तेज़ सा झटका लगता है। सो फाइनली हम दिल्ली पहुंच गए हैं। भैया दिल्ली तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ही, यहाँ पे काफ़ी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स दिख रही थी और अपनी इंडिया की भी बहुत सी फ़्लाइट्स थी। अब वो क्या बोलते हैं, इंडिगो और airasia से तो हम ही आए थे। विस्तारा भी थी, काफ़ी अच्छी लगती है विस्तारा में, मैं कभी नहीं बैठी हूँ, बाकी तो चार पांच फ़्लाइट्स में बैठ चुकी हूँ। सो बस हम लैंड कर गए हैं, अब जाएंगे बस में। तो हम फ़्लाइट से उतर के सीधे बस खड़ी थी, जल्दी से हम बस पे बैठ गए थे क्योंकि फिर सीट नहीं मिलती, काफ़ी भीड़ हो जाता है और लोग पैसेंजर अभी आ ही रहे हैं, बस खड़ी हुई है और हमें तो सीट मिल गई थी। अब ये जो बस है जाने वाली है बेल्ट नंबर वन पे और ये आ गई, एग्ज़िट हो गए हम लोग, उतर गए बेल्ट नंबर वन पे। इस समय फ़्लाइट से बाहर आएंगे, मतलब कि एयरपोर्ट से बाहर आएंगे। और एयरपोर्ट देखिए बहुत सुंदर था, काफ़ी सुंदर यहाँ का एयरपोर्ट है, मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद है दिल्ली का एयरपोर्ट। मैं जब आती हूँ हमेशा ही बोलती हूँ मुझे दिल्ली का एयरपोर्ट काफ़ी पसंद है। आ, तो ये हम बेल्ट नंबर वन पे आ गए। हमारी रांची वाली फ़्लाइट का जो जितना भी लगेज था इसमें आने वाला, हमारा लगेज आने में काफ़ी टाइम लग गया था, गोल गोल घूम रहा था, बच्चे परेशान थे, मम्मा हमारा लगेज क्यों नहीं आ रहा है। फाइनली हमारा लगेज हमें मिल गया और हम यहाँ से एग्ज़िट करने वाले हैं। तो गाइज़ आप लोग मेरा वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, मैंने अपने हिसाब से अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। मैं काफ़ी टाइम बैठी हूँ फ़्लाइट पे, बट पहले मेरा यूट्यूब चैनल नहीं था, अब यूट्यूब चैनल है तो सोचा क्यों ना वीडियो डाला जाए फॉर एवर मेमोरी के लिए। तो यहाँ से हम एग्जिट कर लिए हैं, हमारा ओला जो है आ चुका था, अब हम बैठ गए इस पर और हम जा रहे हैं, हमें जाना था। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.